हेलो गाइस गुड मॉर्निंग शुपरबात स्वागत आपका एक बार फिर से मेरे नेम ब्लॉग में और आज एक और धुमाकेदार ब्लॉग के साथ आये हैं हम और हो चुक यह दिन की भी सुरुवात और मैं आया हूं अपने डॉगी के साथ बाहर और यह है मेरा डॉगी के नाम है अलफा देखते हैं और अभी आपको दिखा रहा हूं मैं सन्राइज और यह सामने आपको दिख रहा है जो गहों की खेती है जो कि पप चुके हैं और यह सामने का नजारा तुमारा इदर का महला यह देखिए और यह दर आम का बढ़ी चार तरफ आम ही आम लगे हुए इस बार फिसले बार की मुकाबले इस बार काफी अदिक मात्रा में आम लगे हुए है और यहां पर इस साले घर में हम रहते हैं और अभी यह दोनों सोर्क हैं यह देखो यह एक्टिता नेगी जी अक्ष्व हाई क तन्नी हाई करो और यह तन्नो अभी आए हैं हम अपने खेट में और यहाँ पर थोड़ा जो यह घास गुज होगा उसको उखाड़ना है और यहाँ पर कुछ बोईंगे तो चलिए कंटिन्यू करते हैं यहाँ पर लेस्ट लगाए हुए हैं यह देखित प्याप इस घास को मै खाड़तों पहले और फिर एकदम चगाचक हम आए तो आज हम आए हैं भाव वाला सब्जी मंडी और यह देखिता आप यहाँ पर सब्जी मंडी लगी भी है यह देखिए आज थोड़ा सा कम दुकाने हैं क्योंकि इद भी आज तो इस होजासे जो व्यापारी हैं वो कम प आफी भीड है लोगों की यहाँ पर जो ग्राउंड है भाव वाले में मांडू वाले की तरफ तो वहाँ पर सब्जी मंडी लगती है तो देख सकते हैं और साथ-साथ यहाँ पर चिकन भी लिया जारा आज चिकन बिरियानी बनाई जाएगी और एक बाद फिर से आज हम स्केस में, यह पूरा यह क्या क्या यह वाला खेथ और इधर बनाया और आज इश् sacar करेंगे इब तै भलक का जो कार्य forbaryं यहां पर यह इदर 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 अज़ने आज लगर है और यहां पीछे करने है और यह वाल की अधर बढ़ाते है तो गैस खेत में आये हुए लगबग एक घंटा हो चुका है और यह वाला खेत हमने तियार कर लिया है एक यह वाला यहां पर सी यह और एक यह वाला और अभी यह वाला खेत तियार किया जा रहा है उसके बाद यह पूरा इदर से करना है और यह बीच वाला तो कल तयार कर लिया था तो इसके बाद हम घड़ जाएंगे तो थोड़ा सा यह वाला खेत तो फाइनली आज खेत का का पूरो हो चुका है तो यह वाला जो खेत है इसमें इसमें बगल वाला जो है यह वाला यह वाला और यह वाला जो है यह आज हमने त्यार किये हैं और इनमें लग वाला होगे सब जोगा बोच चुके हैं कुछ न कुछ किसी में खेरा किसी में बिंडी किसी में बीन्स और अन् तो अब हम खेच से आ चुके हैं तो घर में बहुत लग रही है तो इसलिए थोड़ा सा आइस्क्रीम का मज़ा लेते हुए और इधर से हम को जाना है तो यहां पर थोड़ा आइस्क्रीम खालेते हैं नहीं तो घर जाते या तो पिगल सकती है तो अभी हम आए हैं सेलकोई स्वाजी मंडी देख सकते हैं आप यहां का नजारा काफ़ी भीड लगी हुए तो अभी हम जा रहे हैं मंडी से दर के और रही तो अभी में रोड पर पहुँशने वाले हैं सेलकोई की अभी हम पहुशने वाले हैं सेलकोई मार्केट में अभी थोड़ा और जिन से आज तोड़ा कम बीड लग रही हैं आपर जचक्चाप ये है बाइड एंगल श्कूल बाइड श्कूल इडर गई हैं और ये अन्या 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 वगारा ये देगे क्रैफिक लगाला है सब्सक्राश से देख गई है और ये अन्या जब दिवी तो फाइनली अब हम घर में पहुंच चुक हैं तो आपको वीडियो पसंद आए होगा तो आपसे निवेदर मेंगा वीडियो को जादर जादर शेयर करें लाइक करें वीडियो पर और जो चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले जल्दी मिलता है आपको सब्सक्राइब के साथ तब तक के लिए टाटा बाइब टेक केर